हलो साइटोमेटरी मैं आज इस नए इस्टुमेंट के बारे में बताने जा रहा हूँ जो आज की रिसेंट समय में काफी उपयोगी है और इसका हर जगा उपयोग हो रहा है इस टेकनिक द्वारा हम लोग इस एक सिंगल सेल के डिफरेंट पैरामीटर मतलब मल्टी पैरामीट मतलब सेल का काउंटिंग, साइज, सेव, स्टेकचर, इंटासेटोरे स्टेकचर और सर्फेस के वारे में असानी से जनकारी प्राप्त कर लेते हैं उस इस्टुमेंट का नाम है फ्लो साइटोमेटरी अब यहाँ पर दो टर्म का यूज किया गया है जैसे फ्लो दोनों मिलके बने हैं, the following measuring of physical and chemical properties of single cells in a fluidic stream, मतलब flow, मतलब a fluid stream, मतलब liquid के धार या गती में बाते हुए liquid से cell के को का measurement या analysis करना को flow cytometry कहते हैं, cytometry बने हैं, cell के measurement, physical, chemical, property और अनका, तो ये दो टर्म हो गए, flow and cytometry, दोनों मिलके फ्रो cytometry बने गए, अब इस flow cytometry का principle क्या है, तो एक laser light beam, पास थोरो ओटे single cell, एक single cell द्वारा एक laser light beam को पास कराया जाता है, और light scatter side and forward, light क्या हता है, side में और forward दोनों side scatter फैल जाते हैं, और उस फैलाव को, जहां पर light cell को परते हैं, उस point को introgation point कहते हैं, और इस light को एक detector द्वारा measurement कर लिया जाता है, एही मुखरूप से इसका principle है, अब मैं चीतर द्वारा इसकी principle को बताने कोसिस कर रहा हूँ, यहां पर आप देख रहे हैं, एक laser light है, जो light, एक cell पर जाकर परता है, तो कुछ light सीध है, forward scatter, सामने जाते हैं और थोड़ा फैल जाते हैं, और कुछ light है, जो left and right, cell के side scatter, मतलब side में फैलते हैं, उसको side जो scatter होते हैं, उसको सौटम SSC, scattering of light at large angle, जो side scatter light है, और large angle बनाते हैं, जो 15 degree से 150 degree तक के बीच हो सकते हैं, जिसको SSC, यह cell के internal gravity of cell, internal structure के बारे में बताता है, जब की FFC, forward scattered light, जो होते हैं, वो small angle बनाते हैं, 0.5 degree से 5 degree के बीच बनाते हैं, जो cell के size के बारे में information देते हैं, तो इसका principle यही हुआ, कि एक laser light, cell के पास से पास होता है, और ओ laser light, जब cell पर पड़ता है, तो scattered हो जाता है, बनाए फैल जाता हैं, अवे जहां पर फैला हैं, उसको एक interrogation point बोलते हैं, और उस फैलाओं में, जो side SSC scattered light है, और FSC जो light है, उसी को detector दोरा नाप ले जाता है, यही इसका principle है, अब component of flow cytometry, तो three main components मिलकल flow cytometry बना है, पहिला तो यह flow cell या fluidic system, जुसरा optical, तिसरा electronics, electronics जो है, इसमें तीन पार्टर detector, amplification system, एड़ एक computer, एक computer भी जुरा होता है, तो flow cell में इसके क्या काम है, तो sample जो होते हैं, वो tube में flow करते हैं, बनाए आगे की बरते हैं, उसको flow cell का का काम है, तो जो अभी उपर principle में ने बताया है, कि light को side scatter और forward scatter करता है, उसको optical filter द्वारा collect कर लिया जते हैं, और उस light को detector के पास भेज दिये जाते हैं, जो photo current द्वारा detect करने का काम करते हैं, अब measurement system, तो measurement में जैसा कि, यहाँ पर क्या है, कि जो सारे light, जो scattered light है, उसको detect करके, elysis करके, data pivot करके result दिया जाता है, तो यह तीन मुख्य भाग हो गया है, cytometer के, अब यहाँ पर उपर flow, जिसमें liquid inject किया गया है, simple, फिर उसके hydrodynamic focusing, जिससे cell single, single होकर आगे किरुबरते हैं, और single से फिर नीचे laser light जहां, interrogation point परते हैं वहाँ, और उसके बाद वहाँ पर light, आगे forward, और left, right, मने side scatter और forward स्वेड़ होकर, फिर detector की तरफ optical system भेद देता है, जो detect करके, उसको reading देता है, लेकिन एक test लगाने के पहले हम लोग sample, तो sample जो लेते हैं, उसका preparation करते हैं, तो sample हैं bullet sample हो सकते हैं, mononucleus cell और preferred bullet sample होते हैं, फिर bone marrow cell होते हैं, फिर body fluid होते हैं, suspense culture होते हैं, अब preparation for adherence cell, इतने तरह के cell होते हैं, इससे भी अधिक हम मरपास specimen आ सकते हैं, तो इन्हें specimen को अलग अलग तरीकों से हम लोग prepare करते हैं, लेकिन common, मैं टेक्निक बताते जाता हूँ, बताने जा रहा हूँ, जिसमें हम लोग common specimen कैसे बनाते हैं, तो यहाँ पर देख रहे हैं, देखें, peripheral blood smear, cell, skin, इस सब जितने भी specimen हैं, हम लोग एक tube में ले लेते हैं, और उसको एक suspension बनाते हैं, suspension में हम लोग Florence antibody add कर देते हैं, और जो उसके antigenic site होते हैं, जिससे Florence antibody को detect करना होता है, उस में वह जाकर reaction करके एक दूसरे से बन जाते हैं, ठीक उसी तरह जैसे, किसी pain का धकन होता है, और दूसरे pain में लगाने पर fit नहीं होता है, लेकिन same pain का धकन, उसमें fit हो जाता है, cap, उसमें fit हो जाता है, उसी तरह antigen, antibody, एक दूसरे के pain और cap जैसा होते हैं, जो आपस में एक दूसरे से मिलकर set हो जाते हैं, और फिर इसको, Florence, जब light गुजरते हैं लेजर light, तो ये, side scatter और forward scatter light को भी खेड़ते हैं, जिसको हम लोग scattered करते हैं, जिसको detector दौरा नाप लियाते हैं, तो ये general इसका preparation, simple का मेठर में बता दिया हूँ, अब test procedure, test procedure के बाले में, उपर instrumentation के बारे में बता दिया हूँ, पहले तो sample का selection करेंगे, फिर sample preparation करेंगे, फि stand करेंगे, और फिर उसके बाद, specimen को inject कर देंगे, instrument के अंदर, flow cytometer के अंदर, और फिर detector द्वारे detect किया जाएगा, और उसके बाद, वो quantitative analysis करके, data को detector evaluate करके, result पराप्त कर लेंगे, अब मुख रुप से इसका application use क्या है, तो analysis of DNA RNA, DNA RNA के analysis में, identification of surface antigen and cell markers, surface antigen, अधिकतर cell के ऊपर, जो मैं ऊपर बता चुका हूँ, antigen होते हैं, जो antigen के, cell के बाहरी भाग में, जो antigen उसको detect करने के लिए, identification करने के लिए, उप्यों कियाता है, cell marker, जैसे cancer marker होते हैं, तो tumor marker, उसी तरह ही है, एक तरह का cell के marker का का काम करता है, किस antibody से कौन cell पहचाना जाएगा, उसके बाद इसका उप्योंग, research laboratory में, cell counting में, cell के character के बारे में, फंसन के बारे में, prophetic इत्यादी के बारे में, उप्योंग होता है, फिर clinical diagnosis में, bacterial diagnosis, cancer के डाइग्नोसिस में, non-hojikans lymphoma के डाइग्नोसिस में, उप्योंग होता है, इसके अलावे, इसका genetic engineering में, और genotyping study में, उप्योंग होता है, फेनोटाइपिक, मतलब physical character, बाहरी पुरपटी के बारे में, cell के बाहरी पुरपटी के बारे में उप्योंग होता है, इसका अन्य उप्योंग, particle रूप से immunofhenotyping, मतलब immune cell के phenotyping बाहरी पुरपटी, और immune system के बारे में, अन्य पुरपटी के बारे में, जनकारी प्राप्त होता है, और यहां, blood canlysis में, और bone marrow, cells, जो bone marrow में होते हैं, precursor cells, जो mature होने के पहले bone marrow में रहते हैं, उसके count के बारे में बताता है, अगर जो count high है, तो cancer को indicate करता है, अब finally रुप से, एक notes के रुप में मैं बता देना चाहता हूँ, summary में, इस technique में, परतेक cell का detection आप independently करके, उसके total count, तो cell के बताएंगे ही, लेकिन उसके character के property का intercellular structure और surface के structure इत्यादी के बारे में, आप independently परतेक cell के बारे में बता सकते हैं, मुख रुप से, flow cytometer instruments से, अगर जो एफ वीडियो पसंद आए, तो like करें, share करें, subscribe करें, और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद,